गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, प्रिय विद्यार्थियों, आज के मेरे व्याख्यान में मैं BCom part third EAFM second के अंतर्गत व्यावसायिक बजटन के शून्य आधार बजटन के बारे में चर्चा करेंगे। पूर्व के व्याख्यान में मैंने आपको बताया था शून्य आधार बजटन की परिभाषा के संबंध में और परंपरागत बजट से और शून्य आधार बजटन किस तरह से भिन्न है, इसके बारे में चर्चा की थी। शून्य आधार बजटन की विशेषताएं क्या है, उद्देश्य क्या है, इसके बारे में मैंने आपको विस्तार से बताया था। आज हम चर्चा करेंगे शून्य आधार बजटन की प्रक्रिया, यानी कि किसी संस्था में शून्य आधार बजटन प्रणाली की स्थापना के लिए निम्न प्रक्रिया अपनाई जाती है। सबसे पहले हम बजट उद्देश्यों का निर्धारण करते हैं, निर्णय इकाई का निर्धारण करते हैं, निर्णय पैकेज तैयार करते हैं, निर्णय पैकेजों को क्रम प्रदान क्रम स्थान प्रदान करते हैं, बजट का निर्माण करते हैं और संसाधनों का आवंटन करते हैं। ये एक तरह से पूरी प्रक्रिया हम अपनाते हैं। देखिए, जैसे कि शून्य आधार बजटन में बजट उद्देश्यों का निर्माण जो महत्वपूर्ण है। शून्य आधार बजटन प्रणाली की स्थापना के लिए बजटन के उद्देश्यों का निर्धारण पहला कदम है। बजटन का उद्देश्य व्ययों में कमी करना हो सकता है अथवा ऐसी परियोजना को त्यागना भी हो सकता है जो संगठनात्मक संरचना में उचित प्रतीत नहीं होती या संस्था के हित में नहीं होती या संस्था के उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायक नहीं होती है। ठीक है, इसी तरह से दूसरी, दूसरा जो कदम हम उठाते हैं शून्य आधार बजटन की प्रक्रिया में, वो है निर्णय इकाई का निर्धारण। शून्य आधार बजटन में एक संगठन को अनेक निर्णय इकाइयों में विभक्त किया जाता है। एक निर्णय इकाई के प्रबंधक को संबंधित इकाई के बजट प्रस्तावों का औचित्य सिद्ध करना होता है। निर्णय इकाई से आशय एक ऐसी इकाई से है जिसके लिए किसी निर्णय पर पहुंचने के लिए लागत लाभ विश्लेषण किया जाता है। यानी कि एक निर्णय इकाई कार्यात्मक विभाग, कार्यक्रम, बाजार, ग्राहकों का समूह, भौगोलिक क्षेत्र या पूंजीगत परियोजना से परियोजना हो सकती है। प्रत्येक निर्णय इकाई अन्य इकाइयों से स्वतंत्र होना चाहिए ताकि लागत लाभ विश्लेषण प्रतिकूल होने पर उस इकाई का त्याग किया जा सके। इसी तरह से तीसरा जो महत्वपूर्ण कदम है वो है निर्णय पैकेजों का विकास, डेवलपमेंट ऑफ डिसीजन पैकेजेस। यानी शून्य आधार बजटन में यह सर्वाधिक महत्वपूर्ण कार्य है। निर्णय इकाइयों का निर्धारण करने के उपरांत प्रत्येक निर्णय इकाई का प्रबंधक अपनी इकाई की क्रियाओं का विश्लेषण करता है तथा अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए वैकल्पिक विधियों की जांच करता है। इसके पश्चात वह निर्णय पैकेज तैयार करता है जो उसकी योजनाओं, एवं उन्हें पूरा करने के लिए आवश्यक संसाधनों का संक्षिप्तीकरण होता है। इस एक निर्णय पैकेज को प्रलेखों के रूप में या प्रलेखों के समूह के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, जिसमें निर्णय इकाई की क्रियाओं का इस प्रकार वर्णन किया जाता है कि प्रबंध उनका मूल्यांकन करके सीमित साधनों के लिए प्रतिस्पर्धी अन्य क्रियाओं के विरुद्ध क्रम स्थान प्रदान कर सके और यह निर्णय ले सके कि उसका अनुमोदन करना है या नहीं। इसी तरह से जो चौथा और या चतुर्थ जो आपका प्रक्रिया है या कदम है, वो है निर्णय पैकेजों का क्रम स्थान प्रदान करना, यानी रैंकिंग देना, रैंकिंग ऑफ डिसीजन पैकेजेस। निर्णय पैकेजों का विकास एवं निर्णय निर्माण करने के उपरांत इन्हें प्रबंध के अगले स्तर पर क्रम प्रदान या क्रम स्थान प्रदान करने के लिए प्रस्तुत किया जाता है और क्रम स्थान प्रदान करने का उद्देश्य सीमित संसाधनों का सर्वोत्तम उपयोग करना ही होता है। इसी तरह से आपके यानी जब हम एक निर्णय पैकेज को जब हम क्रम प्रदान करते हैं तो कुछ बातें हमें ध्यान में रखनी होती है, कुछ तथ्यों को हमें ध्यान में रखना होता है। वो जैसे कि कार्यक्रम को लागू करने की अनिवार्यता, कार्यक्रम को हाथ में लेने की संस्था की तकनीकी क्षमता, कार्यक्रम संबंधी आर्थिक लाभ विश्लेषण, कार्यक्रमों की परिचालन साध्यता तथा कार्यक्रमों को त्यागने में सन्निहित जोखिम का अध्ययन। तो ये सारी चीज़ें हमें ध्यान में रखनी होती है जब हम क्रम प्रदान करते हैं तब, ठीक है। इसी तरह से बजट निर्माण एवं संसाधनों का आवंटन, यानी शून्य आधारित बजटन का अंतिम चरण संस्था के सीमित संसाधनों को निर्णय पैकेज के एकीकृत क्रम स्थान के आधार पर विभिन्न निर्णय इकाइयों में आवंटित करना होता है। यानी एक बार प्रबंध को निर्णय पैकेज प्राप्त हो जाने पर उपलब्ध कोषों के आधार पर पैकेजेस स्वीकार करने के लिए एक कट ऑफ बिंदु तय कर लिया जाता है। कोषों की निर्धारित सीमा के भीतर भीतर आने वाले सभी पैकेज स्वीकार कर लिए जाते हैं तथा अन्य को अस्वीकार कर दिया जाता है, ठीक है। तो कुल मिला के हम कह सकते हैं कि अंतिम चरण में उपलब्ध संसाधनों के पूर्वानुमान के पश्चात क्रम स्थान दिए जाने या क्रम स्थान दिए गए निर्णय पैकेजेस को संचयी राशि के आधार पर निगरानी रखना एक सरल प्रक्रिया है। कुल उपलब्ध संसाधन स्वीकार्य व्ययों का निर्माण करेंगे, ठीक है। इसी तरह से अब हम चर्चा करते हैं शून्य आधार बजटन के लाभ क्या-क्या है। देखिए, शून्य बजटन या शून्य आधार बजटन के लाभ क्या है।
शून्य आधार बजटन क्यों बनाते हैं हम लोग? क्योंकि हमें कई इससे फायदे होते हैं, लाभ होते हैं। शून्य आधार बजटन प्रक्रिया के अंतर्गत कोई भी प्रबंधक जो बजट प्रस्ताव रखना चाहता है, स्वयं अपने आप से प्रश्न करता है कि बजट प्रस्तावों का उद्देश्य क्या है, इन उद्देश्यों की पूर्ति के वैकल्पिक तरीके क्या है, क्या बजट प्रस्ताव तकनीकी एवं आर्थिक दृष्टि से व्यवहार्य है, तथा यदि प्रस्ताव अस्वीकृत कर दिया जाता है तब क्या होगा। ठीक है, तो शून्य आधार बजटन के प्रमुख लाभ इस प्रकार से है। संसाधनों का प्रभावी आवंटन। इस प्रणाली में पिछले बजट को आधार नहीं माना जाता तथा नहीं संवर्धात्मक विचारधारा इंक्रीमेंटल अप्रोच का प्रयोग किया जाता है, बल्कि प्रबंधक प्रस्तावित कार्यक्रमों का लागत लाभ विश्लेषण के आधार पर मूल्यांकन करके उनके महत्व के अनुसार प्राथमिकताओं का निर्धारण करते हैं। तत्पश्चात इन प्राथमिकताओं के आधार पर संसाधनों का आवंटन किया जाता है। दूसरा लाभ क्या है? परिष्कृत निर्णय प्रक्रिया, यानी इस प्रणाली के अंतर्गत प्रत्येक निर्णय इकाई के प्रबंधक को अपनी आर्थिक उपादेयता का तर्कपूर्ण प्रदर्शन करना होता है तथा उन्हें लागत लाभ विश्लेषण द्वारा मांगों को न्यायोचित ठहराना होता है। अतः प्रबंधकों को सदैव सतर्क व सक्रिय रहना होता है। इससे निर्णय प्रक्रिया परिष्कृत हो जाती है। इस तरह से लागत पर नियंत्रण रहता है। एक तरह से इस प्रणाली द्वारा अनुपयोगी तथा व्यर्थ के खर्चों का पता लगाया जा सकता है तथा वैकल्पिक कार्य विधियों को खोजने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। इस तरह बेहतर तरीके से लागत नियंत्रण हम कर सकते हैं। यह विधि उन क्षेत्रों में व्यय नियंत्रण के लिए अधिक अधिक उपयोगी होती है जहां व्यय उत्पादन से सीधे संबंधित न होकर स्वयं विवेकीय लागत क्षेत्र या अन्य सहायक क्रियाओं जैसे कानूनी व्यय, सेवा वर्गीय विभाग के खर्चे आदि से संबंधित होते हैं। इस तरह से उत्तरदायित्व लेखांकन का कुशल प्रयोग, यानी शून्य आधार शून्य आधार बजटन में जैसा कि पहले स्पष्ट किया गया है, निर्णय इकाइयों का निर्धारण किया जाता है जिनमें उनके प्रबंधक इन इकाइयों के बजट कार्यक्रमों के क्रियान्वयन के लिए उत्तरदायी होते हैं। इससे उत्तरदायित्वों का स्पष्ट निर्धारण हो जाता है, यानी कि फलतः उत्तरदायित्व लेखांकन की प्रक्रिया को अधिक कुशल बनाया जा सकता है। इस तरह से संस्था के उद्देश्य अनुसार बजटन होता है। इस प्रणाली में संस्था के उद्देश्यों को बजट से संबंधित किया जाता है। केवल इस आधार पर कुछ भी स्वीकृत नहीं किया जाता क्योंकि भूतकाल में स्वीकृत किया गया था, यदि यह संस्था के उद्देश्यों की प्राप्ति में कोई सहायता नहीं करता। या और तुरंत उचित कार्रवाई का भी एक महत्वपूर्ण लाभ मिलता है कि जैसे तैसे संचालित व प्रबंधित क्रियाओं का तुरंत पता लग जाता है, अतः प्रबंध इन्हें समाप्त करने के लिए तुरंत कार्रवाई कर सकता है। लेकिन इसकी कुछ सीमाएं भी है, शून्य आधार बजटन की सीमाएं भी है, जैसे आपके क्रियान्वयन संबंधी समस्या, यानी इस प्रणाली का सफल क्रियान्वयन उच्च प्रबंधकों के सहयोग पर निर्भर करता है, किंतु अनेक बार इस प्रकार का सहयोग प्रबंधकों में शून्य आधार बजटन प्रणाली के क्रियान्वयन के संबंध में स्वयं के भय के कारण नहीं हो पाता। इस विधि की सफलता के लिए भी आवश्यक है कि अधिकारियों का आनन फानन में हस्तांतरण नहीं किया जाए। जिन विभागों में कर्मचारी स्थानांतरण की प्रवृत्ति अधिक होती है, वहाँ इस प्रणाली का प्रयोग कठिन हो जाता है। ये एक बहुत बड़ी सीमा है। इस तरह से लागत संबंधी सीमा भी है। यह एक प्रणाली इस मान्यता पर आधारित है कि संस्था का प्रबंध कुशल एवं प्रशिक्षित प्रबंधकों के हाथों में है। इसलिए शून्य आधार बजटन प्रणाली लागू करने से पहले एक विशिष्ट मूलभूत ढांचे की आवश्यकता होती है, जिस पर अत्यधिक व्यय करना होता है। इस तरह से निर्णय पैकेज के निर्धारण की समस्या है। इस प्रणाली की सबसे बड़ी समस्या निर्णय पैकेज निर्धारण की है। इसमें मुख्य समस्या प्रयासों के न्यूनतम स्तर के स्थिरीकरण की है, क्योंकि कोई भी प्रबंधक चालू स्तर।